Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिर Kyu Sirf कुछ ही लोग अपनी Relationship को वापस Attract कर पाते हैं और कुछ लोगों से ये सारी चीज़ें Attract नहीं हो पाती। दरअसल आपको एक बात समझनी पड़ेगी कि हमें यूनिवर्स को बताना पड़ता है कि यूनिवर्स हमें ये विश चाहिए। आपको बताना पड़ता है यूनिवर्स को कि ये सारी चीज़ें आपको क्यों मैनिफेस्ट करनी है, आपको क्यों चाहिए ये सारी चीज़ें। जब आप ये सारी बातों को सुन रहे होगे तो आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि आखिर ये वाली चीज़ें कहाँ से आ गई, क्यों हमें यूनिवर्स को बताना पड़ेगा कि ये चीज़ें हमें क्यों चाहिए, क्योंकि हमने तो बता दिया कि हमें ये चीज़ें चाहिए, अब यहाँ पे क्यों का क्या काम है। जब तक आप अपने माइंड में किसी भी चीज़ को मैनिफेस्ट करने के लिए उसकी इमेज नहीं बना लेते हो, उससे रिलेटेड फीलिंग्स अपने दिल के अंदर नहीं जगा लेते हो, तब तक आप किसी भी विश को Law of Attraction से Attract नहीं कर सकते, क्योंकि आपके मन के अंदर वो सारी तस्वीरें, वो सारे पिक्चर्स, वो सारी फीलिंग्स होना चाहिए ना जो आपको ये बताती हैं कि आपको आपकी विश मिल चुकी है। जब ये सारी फीलिंग्स आपके मन के अंदर नहीं रहती है ना, तब तक आपको आपकी विश कभी नहीं मिल सकती। पर जब यहाँ पे बात आती है अपनी Relationship को वापस Attract करना, मतलब पहले आपका Relationship किसी ना किसी पर्सन के साथ था तो आप उसे यहाँ पे जानते हो, और जब आप उस इंसान को जानते हो तब आप उस फीलिंग से भी परिचित होगे कि जब आप दोनों एक दूसरे के साथ खुश थे। मतलब यहाँ पे तो आपको एक चीज़ पता है कि आप उस पर्सन के साथ थे तो वो सारे मोमेंट कैसे थे, वो सारी फीलिंग्स कैसी थी। जब आपको ये सारी चीज़ें पता है कि वो सारी फीलिंग्स कैसी थी, वो सारे मोमेंट्स कैसे थे और उस इंसान के साथ आपका कितना अमेजिंग टाइम गुजरा है ना, तो आपके लिए ये सारी चीज़ें मैनिफेस्ट करना बहुत आसान हो जाता है। पर फिर भी कुछ लोग अपने एक्स को, अपनी Relationship को वापस क्यों नहीं Attract कर पाते, ये कभी आपने सोचा है? दरअसल वो इस फीलिंग को छोड़ के एक और फीलिंग को पकड़ के अपनी विश को मैनिफेस्ट करने लग जाते हैं। वो सिर्फ ना चेस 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 एक इंसान के पीछे भागने लग जाते हैं, और जब वो उस इंसान के पीछे भागने लग जाते हैं ना, तब वहाँ पे यूनिवर्स को समझ नहीं आता है कि ये मांग क्या रहा है, क्योंकि वहाँ पे आप उस फीलिंग को टच करना भूल जाते हो जो आपको बताती है कि आपको आपकी विश मिल चुकी है, आपको इस चीज़ को एक्सपीरियंस करना। और इसीलिए जब आप अपनी Relationship को वापस Attract करना चाहते हो ना, तो आपने जिन चीज़ों को पहले एक्सपीरियंस किया हुआ है, जिन अमेजिंग मोमेंट्स को पहले एक्सपीरियंस किया हुआ है, आपको बस उन चीज़ों के बारे में ही दोबारा सोचने लग जाना है। उस अमेजिंग वाले मोमेंट को याद करना है जो आपके मन के अंदर, आपके दिल में आपको ये सुकून दिला दे कि आपकी लाइफ में अभी सब कुछ परफेक्ट है, आप बहुत खुश हो और आप इस पर्सन के साथ अभी इस मोमेंट पे एक हो। क्योंकि जैसे ही हम ये सारी चीज़ें फील करने लग जाएंगे ना, वैसे ही हम यूनिवर्स को ये बता देंगे कि यूनिवर्स, हम इस पर्सन के साथ इसलिए जाना चाहते हैं क्योंकि हमें इसके साथ ऐसे ब्यूटीफुल मोमेंट को एक्सपीरियंस करना है। और अब बात रही वैसे Relationship की जिन्हें अपने पास्ट को भूलना है और अपनी लाइफ में एक न्यू मैजिकल Relationship को Attract करना है। अब आपको मन के अंदर एक बात को समझने की कोशिश करना है, जब आपके साथ आपकी लाइफ में ना कोई भी गलत चीज़ हुई है तो आप ये सोचते हो कि मेरा दिल हर्ट हुआ है, मतलब आपके दिल में किसी ने ठेस पहुंचाई है। मान लीजिए आपके दिल में चोट लग गई है, अब उस चोट को लेकर आप वापस आगे बढ़ते रहोगे तो आपके दिल में हमेशा पेन रहेगा कि उस इंसान ने मुझे चोट दी, उस इंसान ने मुझे चोट दी, उस इंसान ने मुझे चोट दी। और जब उस इंसान ने मुझे चोट दी, ये एहसास आपके दिल के अंदर मन में जब तक रहेगा ना, तब तक वो नया इंसान आपके पास नहीं आ सकता जो आपको प्यार से गले लगाए। क्योंकि जब आपके लाइफ में आप ऐसा इंसान चाहते हो ना कि जो आपको प्यार से गले लगाए, तो वहाँ पे चोट नहीं होनी चाहिए। क्योंकि जब आपकी वजह से आपको चोट लगी है ना, तो उस चोट को हील करके, उस चोट को ठीक करके आपको दोबारा से अपनी जर्नी में आगे बढ़ना है। तो अब आप ऐसा कैसे कर सकते हो? आप ऐसा तभी कर सकते हो जब आप एक थॉट अपने माइंड में सोच लो कि ये सारी चीज़ें मुझे हर्ट नहीं करी है, ये सारी चीज़ों ने मुझे लेसन दिया, ये सारी चीज़ों ने मुझे ये बताया कि मुझे मेरी लाइफ में किस तरह का पर्सन चाहिए, किस तरह का इंसान चाहिए। ये तो बहुत बस छोटा सा हिसाब किताब था जो यूनिवर्स ने मुझे सिखा दिया कि ऐसे ऐसे लोग मुझे मेरी लाइफ में नहीं चाहिए। मुझे एक अमेजिंग, एक पावरफुल, एक डिवाइन पर्सन चाहिए जिसके साथ मैं बहुत ज़्यादा खुश रह सकूं। और जैसे ही आप इन सारी चीज़ों में अपनी जीत को फील करने लग जाओगे ना, ये फीलिंग अपने मन में लाने लग जाओगे ना कि मेरे साथ जो कुछ भी हुआ बहुत अच्छा हुआ, इसमें मैंने ये सीख लिया कि मुझे मेरी लाइफ में क्या चाहिए, उसी समय ना आपका दिल आपको ये बताने लग जाएगा कि यस, जो कुछ भी हुआ अच्छा हुआ, मुझे कोई तकलीफ नहीं हुई, मुझे ये पता चल गया कि मुझे ये सारी चीज़ें नहीं चाहिए। आखिर हम बाज़ार भी जाते हैं तो सबसे बेस्ट चीज़ को लेना चाहते हैं अपने बजट के प्राइस में। तो यहाँ तो बात आपकी Relationship की, आपकी लाइफ में आने वाले पर्सन की है, तो आपको ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस करना चाहिए यूनिवर्स को कि आपको पता चल चुका है कि आपको किस तरह का इंसान अपनी लाइफ में चाहिए और अपने लिए चाहिए, ताकि उस इंसान के साथ ना आप बहुत ज़्यादा हर पल हर एक सेकंड ना खुश रह सको। सो गाइज, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.